Hello friends, welcome back to our channel. तो आज मैं आपके लिए मोटो वोल का एक नया और बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट बन लेके आई हूँ, जो कि आप इजीली दस से पंद्रह मिनट के अंदर बना लेंगे और अगर आप इसको सेल करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छे रेट में आपका ये सेल भी हो जाएगा, ठीक है। तो मैं ganga motu yarn लेके आई हूँ, ये मेरा मल्टी कलर है। साथ में मैं टू नंबर के निडल्स लेके आई हूँ, थोड़ा मेरी बड़ी थी तो मैंने इनको थोड़ा यहाँ पर से कट कर लिया है। टू नंबर के हैं ये, इसमें आपने टू नंबर्स के नीडल ही यूज़ करना है ये चीज़ बनाने के लिए, तभी आपका अच्छा बन के आएगा, ठीक है। तो मैं आपको इसका एक headband बनाना बता रही हूँ जो कि बहुत ही ईजी और बहुत ही गर्म रहता है। ये जो मैं साइज़ बता रही हूँ ये एडल्ट साइज़ है, आप इसी में किड्स का साइज़ भी बना सकते हो। और वीडियो को बिल्कुल भी आप स्किप मत करिएगा, छोटा सा वीडियो होगा और एकदम डिटेल वीडियो होगा, बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ आपका प्रोजेक्ट बन के आएगा, आप इसी चीज़ को फॉलो करोगे तो, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या करना है, ऐसे धागा लिया आपने, यहाँ पर सिंगल आप एक नॉट डाल दो, ठीक है। नॉट आप जैसे भी डालो वो आपके ऊपर है, सिंगल नॉट डाल देंगे शुरुआत, ठीक है। अब इसके बाद आप इसे फॉलो करो, फंदे डालने हैं हमने, ऐसे धागा पकड़ो आप, ऐसे, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं खींचना है, लूज हाथ रखेंगे ऐसे, ठीक है। तो ये मैंने अपने बारह फंदे डाल दिए हैं, आपने बारह फंदे से शुरू करना है, बारह फंदे आपने डाले। इसके बाद अपना दूसरा सिलाई से आप अपना हम फर्स्ट रो शुरू करेंगे। तो फर्स्ट रो जाएगी अपनी तरफ को उल्टी, ठीक है, ऐसे बिल्कुल हाथ नॉर्मल रखेंगे, धागा बिल्कुल खींचना नहीं है, लूज रखना है। ऐसे करके आप पूरा अपना फर्स्ट रो कंप्लीट कर लो। ये मैंने करा। अब इसके बाद आप देखो ऐसा कुछ आपके पास बन के आएगा फर्स्ट रो, ठीक है। अब आप क्या करोगे, पहला फंदा आपने ऐसे ही निकाल लिया, निकाला। अगला फंदा आपने क्या करना है, इधर से ना बिन के आपने लेना है इधर से नीचे से, ठीक है, ऐसे करके।
यहाँ से लिया आपने और इसको हम बिनेंगे सुल्टा। ये करा, पूरा आप एक साथ निकाल दो, ऐसा कुछ बन के आएगा, ठीक है। धागा आगे की तरफ, अगला फंदा बिनेंगे हम उल्टा, ठीक है। धागा पीछे की तरफ, यहाँ से लेना है आपने और सुल्टा बिनना है, ऊपर नहीं करना है, ठीक है, इसमें नहीं करना है, आपने बिनना है नीचे से, यहाँ पर से। ये आपने करा, ये बिना, हमने बिना सुल्टा, धागा आगे की तरफ, फंदा बिना उल्टा, धागा पीछे की तरफ, यहाँ पर से लेके बिनेंगे सुल्टा। पूरी लाइन को आप ऐसे करके निट कर लो। नॉर्मली ये सुल्टा उल्टा ही है, लेकिन जो हम फंदा सुल्टा बिनते हैं उसमें आपने नीचे से लेना है इस फंदे को। लास्ट वाला, अब आपके पास बचा लास्ट फंदा, लास्ट फंदे को आप ऐसे ही बिनिए, सुल्टा जो हम नॉर्मल बिनते हैं, इसमें नीचे से नहीं लेना है, सिंपल रखिए आप इसे। ये कर लिया। अब आ गई हूँ मैं अपने सेकंड रो में। सेकंड रो देखो आप, फर्स्ट फंदा तो आप ऐसे निकाल लोगे, अब आपको दिख रहा है यहाँ पर सुल्टा, ठीक है। तो धागा पीछे की तरफ करेंगे और सुल्टा बिनेंगे वही नीचे से, ठीक है। फिर से आप इसे उल्टा बिनेंगे, धागा पीछे की तरफ, सुल्टा, धागा आगे की तरफ, उल्टा, ऐसे करके, ठीक है। ऐसे करके आप इसको बनाओ, यही प्रोसेस रिपीट होगा पूरे बैंड में, कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। हाथ का बस आपने ध्यान रखना है, तभी ये बैंड एकदम नॉर्मल बराबर सा बन के आएगा, वरना कहीं पर को लूज कहीं पर टाइट ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ऐसा कुछ आपके पास बन के आएगा। ये मेरा इतना बन गया है ना। आप ये देखो, लेंथ इसकी चलेगी है थर्टीन इंच, ठीक है? थर्टीन इंच ये मेरे इसके लिए इनफ होगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेचेबिलिटी होती है ना तो ये काफ़ी अच्छा सर में फिटेड आ जाएगा, ठीक है? अगर आपको लग रहा है तो आप थोड़ा सा फोर्टीन कर लो, लेकिन फोर्टीन से ज़्यादा मत करना, क्योंकि पहनते पहनते फिर ये क्या है ना, लूज़ हो जाएगा, ठीक है? ये मैं पहुँच गई हूँ, अभी ये मेरी उल्टी रो है तो मैं इसको एक रो और निट कर लेती हूँ। वही प्रोसेस मैंने करा है, आप इसको ऐसे ही बनाते हुए चलो। ये हो गया। अब हम इसका लास्ट रो जो है ना, इसका फिनिशिंग वाला रो कर देते हैं। अब हमने इसमें नॉर्मली फंदे घटा लेने हैं। कुछ नहीं करना है इसमें। नॉर्मल दो फंदों को आप एक साथ बिनो, अपनी तरफ़ को उल्टा, ऐसा, ठीक है? दोबारा से वही करेंगे, ये करा, अपनी तरफ़ को उल्टा। ऐसे करके इस पूरी रो को आप कंप्लीट कर लो। ऐसे करके आपके जो है ना, ये फंदे पूरे ऐसे करके घट जाएँगे, ठीक है? लास्ट में आपके पास ऐसा कुछ नॉट जैसा बचेगा, धागा कट करके इसको इसमें क्रॉस करा लोगे, जिससे कि यहाँ पर ये लॉक हो गया, ठीक है? अब इसके बाद मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। स्टिच कैसे करना है आपने, इसको मैं एक नॉट वाला बना रही हूँ, ठीक है? तो आप इसको ध्यान दो। ऐसे करके आपने अपने दोनों पल्लों को पकड़ना है, ये आपने पकड़े। अब आपने क्या करना है, एक इस लेफ़्ट वाले हाफ़ को राइट के आधे हाफ़ में रखेंगे, ठीक है? लेफ़्ट का हाफ़ राइट के हाफ़ में रखेंगे, ये रखा, और जो लेफ़्ट का हाफ़ है इसको राइट के ऐसे फोल्ड करोगे आप, ठीक है? और जो राइट का हाफ़ है इसको ऐसे फोल्ड करोगे, ठीक है? दोबारा से देखिए, राइट का हाफ़ लेफ़्ट का हाफ़, आधा आधा रखा दोनों को ऐसे साथ में, ये यहाँ पर से पकड़ा और इसको ऐसे फोल्ड कर दिया। लेफ़्ट का हाफ़ पूरा ऐसे राइट के हाफ़ के साथ ऐसे करके फोल्ड कर दिया, ठीक है? उसके बाद जो राइट का हाफ़ है इसको इधर फोल्ड कर देंगे, तो ये आपका ऐसे करके बन जाएगा, ठीक है? अब इसके बाद आप इसको स्टिच कर लेंगे। स्टिच कैसे करेंगे, एक इसका लोगे आप, एक इसका, एक इसका, एक इसका, चारों के एक एक पल्ले लेके क्रोशिया में ऐसे क्रॉस करा के धागा ऐसे निकाल लोगे। साथ ही साथ आप यहाँ पर नॉट लगाते हुए चलो, जिससे कि एकदम अच्छे से फिनिशिंग आएगी, ठीक है? एक इसका, अगर आपके पास क्रोशिया नहीं है ऐसे मोटा वाला तो आपको फिर थोड़ा सा सिलाई से करना पड़ेगा, सिलाई से थोड़ा दिक्कत आती है, लेकिन हाँ हो जाएगा। क्रोशिया अगर है तो आप ऐसे करके कर लो। एक इसका, चारों के एक एक पल्ले आप ऐसे किनारे किनारा दबाते हुए चलो, और जो धागा आपको दिख रहा है फिनिशिंग के लिए उसको भी आप ऐसे दबाते हुए चलो। लॉक में इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये मोटू ऊन है, तो अगर थोड़ा सा दुराई में भी रहेगा तो भी चल जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। ऐसे करके आप इसको पूरा इसको स्टिच कर लेंगे, ठीक है। धागे को आप पूरा ऐसे करके लॉक कर लो। अब वापसी में दोबारा से इधर को ये हमने करा, आपके पास कुछ ऐसा बन के आएगा। अब आप इसको अपने ऐसा बन के आ जाएगा आपके पास, ठीक है। ये नॉट आपका बन गया है, ऐसा कुछ आपके पास बन के आएगा। अगर आपको इसी में, जैसे ये मैंने ट्वेल्व फंदे डाले थे, अगर आपको ये चौड़ाई ज़्यादा लग रही है तो आप इसको दस फंदों का अगर बनाते हैं तो आपके पास कुछ ऐसा बन के आएगा, ठीक है। दस फंदों का मैं इसको भी आपको बता देती हूँ कि इसको हमने कैसे सिलना है। इसको मैं विदाउट नॉट सिल रही हूँ। ये तो मैंने नॉट वाला सिला है, ये लेडीज़ के हिसाब से सही है, बच्चों के हिसाब से ठीक है, लेकिन हाँ जेंट्स के हिसाब में नॉट नहीं जाएगा। तो आप सिंपल जैसे आपने बैंड बनाया अपना, और बस इसको आपने नॉर्मल सिल लेना है। एक पल्ला आप इसका पकड़ोगे और एक पल्ला आप पकड़ोगे इसका, ठीक है। दोनों को ऐसे पकड़ के ऐसे ये करा, क्रोशिया डाला, धागा क्रॉस कराया, ऐसे करके खींच के गांठ कर लेंगे, ठीक है। इसको भी आप ऐसे करके पूरा फिनिश कर लो और साथ ही साथ लास्ट में धागे को भी इसका फिनिशिंग करते हुए चलेंगे, दबाते हुए चलो धागे को। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। और अगर आपको इसी में पतले वाले ऊन, अगर आपके पास मोटू ऊन अवेलेबल नहीं है आपके एरिया में, तो आपको अगर इसी का पतले वाले ऊन का वीडियो देखना है, बैंड कैसे बनाते हैं, तो आप मेरे चैनल के पुराना वीडियो देख सकते हैं। उसमें मैंने इसी का पतले ऊन से कैसे बनाना है वो आपको बता रखा है, ठीक है। अच्छे से आप इसको, जैसे मेरा धागा भी छोटा पड़ गया ना, इसको आप अच्छे से करके ऐसे लॉक करके ये आपने कर लेना है, ठीक है। लॉक करके अब आप इसको अपना टर्न कर लो। ये आपका एक सिंपल वाला बैंड बन गया, ये बैक पोर्शन में चले जाएगा, ये आपका फ्रंट आ गया। होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you so much for watching this video.